मैं आपको केवल एक उदाहरण देता हूँ इस समय ग्राम स्वाराज अभियान के तहित साथ प्रमुक कारिक्रमों का लाब हमारे सरवाधिक गरीब और वन्चित नागरीकों तक पहुंचाया जा रहा है इन सेवाओं में बिजली, बैंकिंग, कल्यानकारी और बीमा कारिक्रमों के साथ साथ तुर्गम इलाकों तक टीका करण की सुविधा पहुंचाना शामिल है ग्राम स्वाराज अभियान के दाइरे में उन 117 आकांची जीलों को भी शामिल कर लिया गया है जो आजादी के साथ दशक बाद भी हमारी विकास यातरग में पीछा रहे गए हैं लेकिन इस सब का लाब तभी होगा जब इस समझोते पर हस्ताच्छ हो जाएं और उस पर इमानदारी से अमल किया जाएं इस से भी अधिक महत की बात तो यह है कि मोर्चे के कारकरता इमानदारी से अपने हतियार डाल कर राष्टी धारा में सम्मिलित हो जाएं यह इस लिए कहना पड़ रहा है कि जिन लोगों को हतियार उठा कर लोगों की हतिया करने का चसका लग जाता है वह आसानी से नहीं छूटा करता ऐसा एक बार नहीं अनेक बार हमारे सामने आया है इससे हमेशा ही सबके सामने कठीनाईया उपस्थित हो जाती है उपकुल्पती महोदया जी भारती परंपरा में दरिद्र नारायन की सेवा को सबसे अच्छा काम कहा गया है भगवान बुद्ध ने भी कहा था कि अभी त्वरेत कल्याने अर्थात कल्यान कारी काम सदयों तक परता से करना चाहिए मुझे विश्वास है कि हम सभी भारत वासी समाज और तेश के कल्यान के लिए तक परता के साथ अपना योगदान देते रहेंगे माननी सभापती महोदय माननी मंतरी जी द्वारा श्रम और कल्यान विकास की जो अनूदान मांगे प्रस्तुत की गई है उस पर मैं अपने विचार व्यक्त करना चाहता हूं उसमें मैं केवल कल्यान विभाग पर ही अपना अधिक ध्यान दूँगा खास कर उस आदिवासी उप योजना छेतर में जहां पर काफी कल्यान योजनाएं चलाई जा रही हैं उन योजनाओं में जैसा की माननी मंतरी जी ने बताया अब तक आदिवासी योजनाओं में लगभग सोलह हजार करोड रुपए खर्च किये गए हैं यदि उस खर्च के अनुसार देखा जाये तो उसका कोई संतोष चनक परिडाम नहीं दिखता है या सही है कि जो योजनाओं जिन समाज के लोगों के विकास के लिए बनाई गई हैं उस योजना को पूरी तरह से समझने के लिए पूरी तरह से जानने के लिए उनमें सिच्छा की कमी थी सिच्छा की इस कमी को दूर करने के लिए कौन सी योजनाएं लाबदायक होंगी इसकी तरफ अपने कोई ध्यान नहीं दिया और जो योजनाएं बनी थी उन योजनाओं के बीच में भी बिचोलियों ने ही रुकावट डाली और इन योजनाओं में जिस धंग से लाब मिलना चाहिए था उस धंग से इसमें लाब नहीं मिल पाया धन्यवाद